हम लोग शाहिद इंजिनिरिंग के स्टॉल पे खड़े वें और इनसे हम थोड़ी सवाल करना चाहेंगे के इनका एक्सपीरिंस कैसा रहा स्वीडिन का माशाला जी बहुत अच्छा अक्सपीरिंस रहा है और यह पाकिसान अबैसी ने जो प्रोग्राम और आर्गनाइज किया है यह एक अच्छी काविश है तो इस तरह के और भी इवन्ट होने चाहिए और इनके साथ-साथ जो जैसे आपका वो पिक्स है उनका भी अच्छी काव कर दो तो अपको पारश चला सोर्स पाकिसान के बारे में और आपका एक्सपीरियनस कासरारा है sollte सफ पाकिसान सफर के साथ। एक्सिरियंस तो बहुत अच्छा रहा है तो यह तो लाइफ का इस्सा ऑज इस से बाग सिरियंस होता है इसी वर्गत बुरा एक्स्पी вып 있are एध कि अपोının मीुट के नाम से मेरा चैनल के उन टायर मेरा तोपार बन। पाकिस्तान में न क्स्ट कर यह कंपनीं थेग verbess… छेए जासे जांड़ा निसान गांपनी ए डांड़ो थे मिलर्यों ट्रैक्टर्स, अलगाजी ट्रैक्टर्न थेडर कोंपनें थैय हम उने पार्स बगरा बना के इंटरनेशनल लेवल के मताबक सप्लाई देते हैं और पाकिस्तान में बड़ा स्कोप है आटो पार्ट की इंडस्टी में तो हमारी गौर्मेंट को चाहिए कि इसमें मजीद हेल्प करें लोगों की तो हम बहुत उपर जा सकते हैं आटो इंडस्टी में स्वीडन से अप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि आपकी कंपनी के जो प्रोड़क्स है उसकी यहां पर कितनी जादा ज़रूरत है देखें जी आटो पार्ट की जुरूरत तो स्वीडन के लावा भी पूरी वर्ल्ड पे है पूरी वर्ल्ड पे गाड़ियं चलती है उनमें आटो पार्स यूज होते हैं स्वीडन में भी एक वेल नौन आप जानते हैं कॉंपनी आटो की बहुत बड़ी मैन के नाम से अगाल बनी अच्छा हमने सुना है कि आपका एक मैगजीन भी है अब्दर्वेशन इंटरनेशनल के नाम से उसके बारे में थोड़ा बताएं कि उसकी मैगजीन है जी मंतली हम करते हैं अब्दर्वेशन इंटरनेशनल के नाम से और अभी स्पेशली इस मंत का जो अडिशन था वो सोर्स पाकिस्तान के उपर ही सहरा किया था उसमें हमारे साथ जो इदर की सुसाइटी या पिक्स नोंने बड़ा अच्छा तावन किया हमारे साथ उसके लिए तो मैं आ एक मैं अगल क्या हुआ।